दोस्तों, मुझे कहानियाँ बड़ी पसंद हैं, आपको भी कहानियाँ बड़ी पसंद होंगी। मैंने अपने ज़माने में जब मैं छोटा सा था तो मैंने शेख चिल्ली की बड़ी कहानियाँ सुनी थी। क्या आपने कभी शेख चिल्ली की कहानियाँ सुनी? क्या आपको पता है शेख चिल्ली हैं कौन? So back in the subcontinent, Sheikh Chilli was known for his सादगी एंड हिज भोलापन। अब ये शेख चिल्ली हैं कौन, ये कहाँ से आए, इनकी कहानियाँ मशहूर क्यों हैं, इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। तो शेख चिल्ली को अपने जहन में मन घड़त कहानियाँ बनाने का बड़ा शौक़ था, और शेख चिल्ली करते तो बहुत कुछ थे, लेकिन सिर्फ अपने ख़यालात और अपने जहन में, असल लाइफ में ज़्यादा नहीं। सो फॉर एग्ज़ाम्पल, उन्होंने अपने ही जहन में बहुत सारे महल बना लिए थे, अपने ही जहन में उन्होंने बहुत सारे बिजनेसेस बना लिए थे, और अपने ही जहन में उन्होंने किसी मलका से भी जो है एक शादी कर ली थी, और वो आ, उसी अपने ख़यालात की दुनिया में ही खुश रहते थे और मगन रहते थे। इस, इस लेसन में हम आपको बताना चाह रहे हैं कि क्यों ये एक इतना अच्छा आइडिया नहीं है, and we want you to be very strategic and we want you to set your objectives, जिस तरह हमने पहले लेसन में आपको बताया। तो लेसन नंबर वन इज़ कि please don't be like Sheikh Chilli. अपनी रिक्वायरमेंट्स को अंडरस्टैंड करें और इस कोर्स की रिक्वायरमेंट्स को अंडरस्टैंड करें, because based on the requirements of this course you will be able to set a very clear objective. In requirements का हम नाम भी देते हैं, इन रिक्वायरमेंट्स को हम कहते हैं प्री रिक्विजिट्स। ये लफ्ज़ वो लोग जो यूनिवर्सिटी में एनरोल हैं या होने लगे हों उन्होंने शायद सुना होगा। प्री रिक्विजिट यूनिवर्सिटी टाइम पे अगर आप आ, एक कोर्स में एनरोल होने जाते हैं, एडवांस कोर्स में, तो आपको कहा जाता है कि इसका एक प्री रिक्विजिट है जो इसकी एक रिक्वायरमेंट है, और वो प्री रिक्विजिट इससे पुराना या बेसिक लेवल कोर्स होता है या बेसिक रिक्वायरमेंट होती है। तो ये लफ्ज़ आपको यहाँ पे काफ़ी नज़र आएगा और इस लफ्ज़ के बारे में थोड़ा आपने सोचना है और इस लफ्ज़ को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करना है कि what are prerequisites. Prerequisites are requirements, and as I gave you the example of successful people, if you want to be successful you must understand requirements. आपने अंडरस्टैंड करना है कि इस कोर्स की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। कोर्स को छोड़ दें, आपने ये अंडरस्टैंड करना है कि फ्यूचर में अगर आप इसकी क्लाइंट के साथ काम करेंगे तो उनकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। रिक्वायरमेंट्स को अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है, प्री रिक्विजिट्स को अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है। ये एक चीज़ है जो बार बार आपको नज़र आएगी।
स्पेसिफिकली इस कोर्स की बात करते हैं। इस कोर्स की चार रिक्वायरमेंट्स हैं। You can call them four prerequisites. ये वो चार रिक्वायरमेंट्स हैं जो आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं। ये वो चार रिक्वायरमेंट्स हैं जिनको किए बगैर शायद आपके लिए ये कोर्स करना थोड़ा सा मुश्किल हो। इसलिए हम चाह रहे हैं कि आप इन रिक्वायरमेंट्स को ज़रा गौर से सुनें, ज़रा गौर से देखें और इनकी अवेलेबिलिटी पे थोड़ा काम करें। हमने इन चार रिक्वायरमेंट्स को कुछ कैटेगरीज में डिवाइड किया है जो आपको यहाँ पे नज़र आ रही होंगी। Four major categories. Number one is hardware, number two is software, number three is knowledge या इंटेलेक्ट, नंबर फोर इज इंडिविजुअल। ये सारी रिक्वायरमेंट्स मिला के you will be able to do a very good course and you will be able to become very successful after this course. सबसे पहले पहली रिक्वायरमेंट की बात करते हैं, हार्डवेयर। What is hardware? ये लफ्ज़ शायद आपने काफ़ी ज़्यादा सुना और आप में से वो लोग जो कंप्यूटर साइंस या सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कर रहे हैं उन्होंने तो काफ़ी ज़्यादा सुना होगा, because hardware is any device और any technical device that you can physically touch. कोई भी ऐसा आला जिसको आप खुद टच कर सकते हैं, टेक्नोलॉजी का कोई भी ऐसा आला, उसको हम हार्डवेयर कहते हैं। एग्जाम्पल आपको देता हूँ, अगर आपके पास कोई कंप्यूटर है या कोई पीसी है या कोई लैपटॉप है, that is a hardware device. उसके अंदर जो हार्ड डिस्क है that is a hardware device. अगर उसके साथ कोई एक मॉनिटर आपने अटैच किया हुआ है या कोई मदरबोर्ड अटैच किया हुआ है, that is also a hardware device. हमारी रिक्वायरमेंट्स इस कोर्स के लिए is that you need to have a computer that can run latest software. Software क्या है वो हम आपको आगे बताएंगे, बट अगर आपका लैपटॉप या आपका पीसी आपने पिछले तीन या पाँच साल में ख़रीदा है, then you are good to go, it will be able to run any latest software. लेकिन अगर आपका पीसी या लैपटॉप उससे थोड़ा पुराना है तो प्लीज़ जाके हमारे फेसबुक ग्रुप पे लिखें, तो we can tell you if you have the right hardware requirements. एक और hardware requirement is a device that can provide internet. ये आपके घर में कोई वाईफाई का अगर राउटर लगा हुआ है वो भी हो सकती है, या अगर आप कहीं ऑफिस में और आपके पास एक लैन की केबल है तो ये वो भी हो सकती है। More importantly, it can also be a dongle internet device that you can use. अगर आपके पास अच्छा इंटरनेट है तो आप ये कोर्स कर सकते हैं। सो, यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आप शायद मुझसे पूछना चाह रहे हो, can I use my phone और टैबलेट? क्या फ़ोन यूज़ करते हुए या टैबलेट यूज़ करते हुए आप इस कोर्स की रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर सकते हैं?
So the short answer to that is no. जो टूल हमने आपको यूज़ कराना है WordPress, उसका बैक एंड सबसे अच्छा चलता है when you use it on a PC और अ लैपटॉप। तो आप इस कोर्स को सुन ज़रूर सकते हैं यूजिंग अ फ़ोन और अ टैबलेट, लेकिन अगर आपने इसकी एक्टिविटीज़ करनी है, इसकी हैंड्स ऑन exercises करनी है, तो we recommend that you have good internet and you have a good PC or a laptop. Let's talk about the second requirement. Second requirement है सॉफ्टवेयर की। ये लफ्ज़ सॉफ्टवेयर आपने काफ़ी ज़्यादा सुना भी होगा। अगर आपके पास कोई फ़ोन है तो अक्सर लोग कहते हैं कि ओह मेरे फ़ोन का सॉफ्टवेयर ख़राब हो गया। Software, what is software? Software is an operating system. जिस तरह आपके फ़ोन में एंड्रॉयड का ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसी तरह आपके लैपटॉप और आपके पीसी में भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम काम कर रहा है जो उस डिवाइस का ब्रेन है। और इस कोर्स के लिए you need to have a desktop operating system. आप विंडोज़ यूज़ कर सकते हैं, अगर आपके पास मैक है, एप्पल की मशीन है वो यूज़ कर सकते हैं, या अगर आपके पास लिनक्स है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि उस सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम पे आपके पास एक लेटेस्ट ब्राउज़र होना ज़रूरी है। ब्राउज़र क्या होता है? ब्राउज़र ये वो ऐप है या वो सॉफ्टवेयर है जिसको क्लिक करके आप इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप क्रोम यूज़ करना चाह रहे हैं तो आप क्रोम यूज़ कर सकते हैं, अगर आप इंटरनेट एक्सप्लोरर यूज़ करना चाह रहे हैं तो इंटरनेट एक्सप्लोरर यूज़ कर सकते हैं। लेकिन हमारी रिकमेंडेशन इस कोर्स के लिए स्पेसिफिकली इज़ कि आप क्रोम यूज़ करें, क्योंकि इंटरनेट एक्सप्लोरर की कुछ functionalities are not very good. और अगर आप किसी और मशीन पे तो हम आपको ओपरा और सफारी भी रिकमेंड करते हैं। तो यहाँ पे शायद आपसे मुझसे एक क्वेश्चन पूछें कि what other browsers can I use? As I just mentioned, you can use any other browser as long as it fits the functionality. Let's talk about knowledge. Knowledge और intellect. तो हमारा ये कोर्स वैसे तो WordPress पे है और इसमें कोई टेक्निकल नॉलेज की ऐसा ज़रूरत नहीं है, लेकिन WordPress कुछ फ्रंट एंड और बैक एंड लैंग्वेजेस पे डेवलप हुआ हुआ है, जिन लैंग्वेजेस के नाम हैं H T M L, C S S, P H P, MySQL और जावास्क्रिप्ट। और आपको इनकी एक लिस्ट यहाँ पे नज़र भी आ रही होगी। और इन लैंग्वेजेस को सीखना आपके लिए ज़रूरी नहीं है, बट इनके बारे में अगर आप गूगल करके पता करना चाह रहे हैं कि ये क्या है, you are most welcome to do that. लेकिन keep in mind, you do not need to learn these languages. आपको ये लैंग्वेजेस आना ज़रूरी नहीं है। The last most important requirement is the individual requirement. हमें आप चाहिए, we need your attention. That is a prerequisite for this course, that is a requirement for this course. हमें ना सिर्फ आपकी अटेंशन चाहिए, हमें आपका टाइम भी चाहिए और साथ-साथ हमें आपका दिल भी चाहिए, because we want to have your passion, your motivation and your mind.
क्योंकि अगर ये सारी चीज़ें साथ मिला के आप हमारे साथ नहीं होंगे तो आप सही तरह से सीख नहीं सकेंगे। एक कोट कहना चाहूँगा यहाँ पे कि God helps those who help themselves. अल्लाह उन्हीं की मदद करता है जो अपनी मदद खुद करते हैं। सो वी एक्सपेक्ट कि आप इन रिक्वायरमेंट्स को सही तरह नोट डाउन करेंगे, आप अपने आप पे मेहनत करेंगे ताकि हम आपके साथ मेहनत करके आपको सक्सेसफुल बना सकें। And that's the purpose of this course in DigiSkills.